नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल गुप्ता और आप देख रहे हैं GK STUDY. तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एचएस के लिए, जो एचएस का एग्जाम होने वाला है उसके लिए Environment Section की। तो अगर आपने सिलेबस को थोड़ा बहुत ध्यान से देखा होगा तो आपको पता होगा वहाँ पर एक टॉपिक दिया गया है बायोडाइवर्सिटी और एनवायरनमेंट, यानी कि एनवायरनमेंट ही समझ लीजिए आप, उससे रिलेटेड। तो अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को देखा होगा तो उसमें अप्रॉक्स फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं, फाइव से सेवन भी हो सकते हैं, ठीक है, बट फाइव से कम नहीं होते हैं, अप्रॉक्स फाइव तो पूछे ही जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट है ये हमारा जो चैप्टर है, ज़्यादा बड़े भी नहीं है बट ज़्यादा छोटे भी नहीं है, लिमिट में है। तो अगर आप इसको थोड़ा बहुत पढ़ लेते हो तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि किस तरह से आपको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। तो इसमें अगर टॉपिक की बात करें तो ecosystem आता है, बायोडाइवर्सिटी वगैरह आते हैं, प्रोटोकॉल्स वगैरह आते हैं, ठीक है, ecosystem को थोड़ा बहुत कंपोनेंट हो गए उसके, फूड चेन वगैरह क्या होती है, ठीक है, एनर्जी फ्लो कैसे होता है ecosystem. तो ये जो सारे टॉपिक हैं ये सारे किसके अंदर आते हैं, हमारे एनवायरमेंट और बायोडाइवर्सिटी के अंदर। तो फाइव मार्क्स का जो है इसमें से पूछा जाता है, ठीक है। तो हम इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, डिटेल में इसलिए नहीं पढ़ेंगे क्योंकि फाइव ही मार्क्स का पूछा जाएगा, तो इसलिए ज़्यादा डिटेल में घुसेंगे तो हमारे कुछ और टॉपिक्स छूट सकते हैं। बट इतना भी नहीं है कि हम इसको छोड़ ही दें, क्योंकि फाइव मार्क्स भी जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसलिए हम इसको जितना भी हमारे पास इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगी, यानी कि जो पढ़ने लायक है इसमें से, वो हम इसको पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे ताकि आपका थोड़ा बहुत कवर हो जाए। और साथ ही साथ ये हमारा जो है वो पार्ट वन है। अगर आपको पसंद आया, आपका सपोर्ट रहा, आपने इस वीडियो को लाइक किया, अच्छे से मुझे लगा कि हाँ कुछ मेहनत करने का नतीजा मिला है, तो इसको हम कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो हम इसको यहीं पर स्टॉप कर देंगे, क्योंकि सीधी सी बात है, आप लोगों को जो वीडियो पसंद आती है वही आगे चलाई जाती है, जिसको आप लोग बोलते हो। तो कमेंट करके बता दीजिएगा इसको आगे चलाना है कि नहीं चलाना है। तो आज हम जो जो टॉपिक कवर करेंगे मैं वो एडवांस में आपको बता देता हूँ। हम बात करेंगे ecosystem के बारे में, फिर हम बात करेंगे कंपोनेंट ऑफ ecosystem के बारे में, और साथ ही साथ फंक्शन ऑफ ecosystem. तो ज़्यादा लंबा टॉपिक नहीं है बट अच्छे से बात करेंगे ताकि आपको बेसिक्स जो है क्लियर हो जाए। बाकी जो नेक्स्ट हमारी वीडियोस आएंगी उसमें हम फूड चेन, बायोडाइवर्सिटी वगैरह के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं डेफिनेशन की। I think सभी को पता होगा और डिफरेंट डिफरेंट वे से पता होगा कि ecosystem है क्या, ठीक है। तो जिसको जैसा भी पता है उसको अच्छी बात है, और जिसको नहीं पता है वो यहाँ पर सुन लीजिए। बाकी आप जैसे भी आपको पता होगा वही ठीक है, बट अपने माइंड में क्लियर रखिए क्योंकि डेफिनेशंस आपसे कहीं नहीं पूछी जाएंगी, बट आपको पता होना चाहिए। अगर आप ecosystem के बारे में पूरा पढ़ने वाले हो तो ecosystem की आपको डेफिनेशन एटलीस्ट पता होनी चाहिए। सबसे पहले देखिए बात करते हैं ecosystem जो टर्म है, ठीक है, यानी कि जो वर्ड है ecosystem, वो सबसे पहले यूज मतलब ड्राइव किया था एजी टांसले ने, ठीक है, नाइनटीन थर्टी फाइव में। तो एटलीस्ट आपको ये तो पता होना चाहिए कि किसने इस वर्ड को ड्राइव किया था और कौन से सन में किया था। अब इसकी डेफिनेशन क्या है, है क्या ecosystem. तो यहाँ पर अगर बात करें, यहाँ पर जो आपके सामने डेफिनेशन लिखी है ये मैंने नेट के थ्रू कुछ बुक्स से सभी से ली है, बाकी आपको बिल्कुल हिंदी में जो इस चैनल का बेसिक रूल है वहां पर आपको जरूर समझाया जाएगा। तो ecosystem is a functional unit of nature encompassing complex interaction between its biotic, यानी कि जो लिविंग होते हैं, ठीक है, एंड अबायोटिक यानी कि नॉन लिविंग कंपोनेंट्स।
तो अगर सिंपल और दूसरी भी देख लेते हैं, फिर बाद में सिंपल में बात करेंगे। A biological community of interacting organism and their physical environment, यानी कि हमारा ecosystem एक, मान लीजिए आप जगह समझ लीजिए, आपको मैं एक एग्जांपल के तौर पर समझा रहा हूं, एक आप जगह समझ लीजिए कि एक जगह है जहां पर बहुत सी कम्युनिटीज हैं, कम्युनिटीज यानी कि अलग अलग जाति है, किसी की भी आप एनिमल्स की समझ लीजिए, किसी की भी, उसमें उसमें क्या है, कुछ बायोटिक है यानी कि लिविंग है, ठीक है, जैव जिसको बोलते हैं हिंदी में, और कुछ अबायोटिक है, कुछ नॉन लिविंग है। तो उनके बीच में जो इंटरेक्शन होता है, ठीक है, वो ecosystem में होता है, उसको ecosystem कहते हैं। यानी कि ecosystem एक इंटरेक्शन है किसके बीच में, बायोटिक के बीच में, ठीक है, जो लिविंग होते हैं नॉन बायोटिक के बीच में, और साथ ही साथ किसके बीच में, फिजिकल एनवायरनमेंट के बीच में, यानी कि जो जीवित है, ठीक है, हमारे, ठीक है, और जो हमारे क्या है जीवित नहीं है, और साथ ही साथ एनवायरनमेंट, यानी कि इन चीजों के बीच में जो हमारा इंटरेक्शन होता है उसको हम ecosystem बोलते हैं। तो I hope आपको ये क्लियर होगी होगी। बाकी एग्जाम्पल के आगे आपको एग्जाम्पल के बेस पे बताऊंगा मैं कि आपको एग्जाम्पल देके कि किस तरह से ये ecosystem वर्क करता है, यानी कि ecosystem किस चीज को आप बोल सकते हो। बट आपको ज्यादा इस पर फोकस करने की जरूरत नहीं है कि आप बिल्कुल ecosystem में घुस जाएं कि ecosystem की डेफिनेशन ही पता लगी, सिर्फ आपको याद रखना है कि ecosystem में इंटरेक्शन होती है, मतलब सभी का कनेक्शन है एक दूसरे के साथ, ठीक है, चाहे वो नॉन लिविंग है चाहे लिविंग है, उनका सभी का एनवायरमेंट के साथ और आपस में जो कनेक्शन होता है वो ecosystem कहलाता है, ठीक है। तो ये हमारा कुछ एग्जाम्पल है, ठीक है, इस एग्जाम्पल की बात करेंगे, बट उससे पहले हम बात करेंगे components of ecosystem. तो I hope आपको दिख रहा होगा, ये मैंने पिक ही यहाँ पर पेस्ट की है। तो कंपोनेंट ऑफ ecosystem को जो डिवाइड किया जाता है वो दो में किया जाता है, अबायोटिक कंपोनेंट्स और बायोटिक कंपोनेंट्स, यानी कि जो जैविक होते हैं और जो अजैविक होते हैं, जिसको मतलब यानी कि जीवित और जो जीवित नहीं है, तो बायोटिक और अबायोटिक बोलते हैं। अब जो एबायोटिक होता है उसको हम तीन फर्दर डिवाइड करते हैं, किसमें फिजिकल फैक्टर हो गए, इनऑर्गेनिक फैक्टर हो गए और ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हो गए, यानी कि इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस और ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, साथ ही साथ फिजिकल फैक्टर में। तो फिजिकल फैक्टर की बात करें तो टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, लाइट और एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो ये सब हमारे आते हैं फिजिकल फैक्टर में। इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की बात करें तो वाटर होगी, ऑक्सीजन होगी, कार्बन डाइऑक्साइड होगी और नाइट्रोजन होगी, ये सारे हमारे आते हैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में। ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की बात करें तो प्रोटीन्स हो गए, कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, लिपिड्स हो गए, ये सारे हमारे आते हैं हमारे ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में। तो ये हमारे था बायोटिक कंपोनेंट्स, जिसको फर्दर डिवाइड किया जाता है तीन में। अब बात करें बायोटिक कंपोनेंट्स की, तो इसको डिवाइड किया जाता है प्रोड्यूसर्स में, कंज्यूमर्स में और डिकम्पोजर्स में। प्रोड्यूसर्स में आते हैं हमारे ग्रीन प्लांट्स, ठीक है, कंज्यूमर्स में आते हैं हमारे पास एनिमल्स जो कंज्यूम करते हैं, ठीक है, और डिकम्पोजर में आते हैं हमारे पास माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो आपको ये पता होना चाहिए कि किस किस के अंडर क्या क्या आता है, ठीक है। जस्ट आपको डिटेल में आपको ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या इसमें आता है। अब बात करते हैं हम एग्जाम्पल की। देखिए एग्जाम्पल अगर ecosystem की बात करें तो एक पॉन्ड होता है, जो तालाब होता है, ठीक है, उसको हम एक अच्छा उदाहरण मान सकते हैं किसका, ecosystem का। अब आपको कंपोनेंट यहाँ पर पता लग गया, मैंने आपको सारे कंपोनेंट डिस्कस कर दिए कि कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं ecosystem के। अब उसको आपको अप्लाई करना है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि इन सभी के बीच में जो इंटरेक्शन होती है, ठीक है, इन सभी के बीच में जो रिलेशन होता है उसको ecosystem कहा जाता है। देखिए यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज है, आप देख सकते हैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज दी गई है। अब इन कम्युनिटीज का आपस में इंटरेक्शन है। यहाँ पर सनलाइट दी गई है, ठीक है, सन है जिससे ये सभी पौधे ऊर्जा लेते हैं, ठीक है, जो स्पेशली जो हमारे पौधे होते हैं वो अपना खाना बनाते हैं। तो ये हमारे किस में आ गया, ये फिजिकल फैक्टर्स में आ गया हमारे, जो हमने आगे पढ़ा था, यहाँ पर आपने पढ़ा होगा फिजिकल फैक्टर्स में टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, लाइट। तो यहाँ पर सभी देखिए, यहाँ पर टेम्परेचर भी है, ह्यूमिडिटी भी है, लाइट भी है, ठीक है। साथ ही साथ हमारे पास इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस भी है, ये वाटर है, वाटर में सी ओ टू भी होती है और भी गैसेस होती हैं। सारा हमारा जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है वो कहाँ पर आते हैं, हमारे वाटर में। ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस भी पाए जाते हैं। साथ ही साथ जो है हमारे जो बायोटिक कंपोनेंट्स थे, जैसे कि हमारे कंज्यूमर्स हो गए, प्रोड्यूसर्स हो गए जो ग्रीन प्लांट्स हैं, ठीक है, साथ ही साथ कंज्यूमर हो गए जो एनिमल हो गए, और साथ ही साथ जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए वो हमारे सारे किस में पाए जाते हैं, कहीं ना कहीं पाए जाते हैं। तो इन सभी के बीच में जो लिंक होता है उसको ecosystem कहा जाता है, यानी कि इन सभी के बीच में कनेक्शन अपने और फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ भी। तो I hope आपको समझ आया होगा, ठीक है। यहाँ पर सॉइल भी दी गई, सॉइल में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। तो ये सब का क्या है, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, जिसको हम ecosystem बोल सकते हैं। तो ज्यादा भी आपको डिटेल में नहीं जाना है, बस थोड़ा आपको क्लियर रखना है, और I hope component आपको क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट हमारे पास है, देखिए कि क्या किस चीज का क्या रोल है। तो फिजिकल जो फैक्टर होता है, ठीक है, फिजिकल फैक्टर, हमने जो फिजिकल फैक्टर पीछे पढ़े थे, जो भी टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी वगैरह पढ़ी थी, उनका क्या काम है ecosystem में। तो physical factor sustain and limit the growth of organism in the ecosystem. क्या है कि जो फिजिकल फैक्टर होते हैं वो किसी भी ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को क्या करते हैं, एक हद तक रोक के रखते हैं, ठीक है, नियंत्रण जिसको बोलते हैं ना, नियंत्रित करते हैं, वो किसका काम है, वो फिजिकल फैक्टर्स का है, ठीक है। किसी भी ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को एक हद तक रोक के रखना, एक हद तक ही बढ़ने देना, वो होता है काम फिजिकल फैक्टर का। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की अगर बात करें तो ये बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं लिविंग सिस्टम के, और इससे अब क्या होता है कि लिंक बिटवीन the biotic और अबायोटिक कंपोनेंट्स। एक तो ये बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं लिविंग सिस्टम के, और क्या करते हैं, ये लिंक का काम करते हैं किसके बीच में, जो जैव और अजैव कंपोनेंट होते हैं, यानी कि बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट। तो I think आपको दोनों समझ आएगा कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का क्या काम है ecosystem में और फिजिकल फैक्टर का क्या काम है हमारे ecosystem में। आगे बढ़ते हैं, प्रोड्यूसर्स, ठीक है, तो आपने पढ़ा होगा जो बायोटिक के अंदर आते हैं प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स और हमारे जो आगे हैं। तो प्रोड्यूसर्स किसको बोलते हैं, प्रोड्यूसर्स को ग्रीन प्लांट्स, बेसिकली हमने पीछे पढ़ा था जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो ग्रीन प्लांट होते हैं, इनको ऑटोट्रॉप्स भी कहा जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए, जरूरी नहीं आपसे प्रोड्यूसर्स ही पूछा जाए। ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं, ग्रीन प्लांट्स होते हैं और इनको प्रोड्यूसर्स कहा जाता है। क्यों कहा जाता है autotrophs? As they absorb water and nutrients from the soil. क्या करते हैं वो सॉइल से अपना खाना बनाने के लिए, आपने पढ़ा होगा बहुत बार, ठीक है, जो एनर्जी लेते हैं सोलर से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, हिंदी में अगर बोले तो ये क्या करते हैं, सॉइल से न्यूट्रिएंट्स भी लेते हैं, ठीक है, और वाटर भी लेते हैं, सी ओ टू लेते हैं एयर से, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, और साथ ही साथ क्या करते हैं, सोलर एनर्जी को कैप्चर करते हैं, ठीक है, सोलर एनर्जी को भी सन से क्या करते हैं, लेते हैं। तो ये सब क्या कर, कौन करता है, ये ऑटोट्रॉप्स करते हैं, जिनको प्रोड्यूसर्स कहा जाता है। अब बात करते हैं कंज्यूमर्स की, तो कंज्यूमर्स को हेटेरोट्रॉप्स भी कहा जाता है, और ये क्या करते हैं, consume food synthesised by autotrophs, यानी कि ऑटोट्रॉप्स जो फूड बनाते हैं उसको ये कंज्यूम करते हैं, तो उनको क्या कहा जाता है, कंज्यूमर्स या फिर हेटेरोट्रॉप्स। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब जो हमारे कंज्यूमर्स होते हैं उनको तीन टाइप में डिवाइड किया जाता है, जिसको कहा जाता है हर्बीवोर्स, ठीक है, कार्निवोर्स और ओमनीवोर्स, ठीक है। अब हर्बीवोर्स हमारे जो होंगे वो हो गए शाकाहारी, अगर सिंपल सी भाषा में कहें कार्निवोर्स हो गए हमारे मांसाहारी, और ओमनीवोर्स हो गए हमारे जो दोनों ही हैं, यानी कि जो घास भी खा लेते हैं और साथ ही साथ चिकन भी खा लेते हैं, मतलब मांस और घास दोनों खा लेते हैं। आगे इसमें देखिए मैं आपको बता भी देता हूँ हर्बीवोर्स, ठीक है। हर्बीवोर्स देखिए feed directly on a plant, जो मतलब सिर्फ पेड़ पत्ते खाते हैं, ठीक है, जैसे पेड़ पौधे मतलब जो भी है घास फूस खाते हैं, जैसे कि हमारी काउ होगी, डियर होगी, रैबिट होगी, ई टी सी। यानी कि आपको हर्बीवोर्स अगर पूछा जाए तो डायरेक्टली जो यहाँ पर मैंने देखिए आपको पिक दिखाई हुई है, घास खाते हैं, जो जो डायरेक्टली घास खाते हैं, सिर्फ घास के अलावा कुछ नहीं खाते हैं, ठीक है, वो हर्बीवोर्स हो गए। कार्निवोर्स की बात करें, which eat other animals, यानी कि जो दूसरे जानवरों को खाते हैं, जैसे लॉयन हो गया, कैट होगी, डॉग होगी, ठीक है, जो हमारे मांस खाते हैं, ठीक है, मतलब दूसरे जानवरों को खाते हैं, वो हो गए हमारे पास कार्निवोर्स। ओमनीवोर्स कौन से हो गए, जो हमारे प्लांट भी खा लेते हैं और एनिमल्स भी खा लेते हैं, ठीक है, जैसे ह्यूमन हो गया, मुर्गा भी खा लेता है और साथ ही साथ हमारे जो सब्जियां तो खाते ही है, पिग हो गया, स्पैरो होगी, ठीक है, तो ये क्या है हमारे दोनों जो मांस भी खाते हैं और घास भी खाते हैं। तो आप पिग्स से भी याद रख सकते हैं कि जो हमारे हर्बीवोर्स होते हैं वो घास खाते हैं, कार्निवोर्स हो गए मांस खाते हैं, और ओमनीवोर्स हो गए हमारे जो दोनों चीजें खाते हैं। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ये टर्म्स आपको याद रखनी बहुत जरूरी है जब आप फूड चेन वगैरह करोगे आगे, अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तो अगली हम अगर इसके पार्ट्स बनाएंगे तो अगर आप फूड चेन वगैरह करोगे तो उसमें डायरेक्टली आपके पास यही वर्ड्स यूज होंगे, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स। इसलिए ये बेसिक आपका क्लियर होना बहुत जरूरी है अगर जिसको नहीं पता है कि क्या होते हैं हर्बीवोर्स, ताकि जब आगे आप पढ़ोगे तो आपको एकदम से पकड़ में वो चीज आ जाएगी। डीकम्पोजर्स हमारे पास लास्ट आता है, तो डीकम्पोजर्स क्या होते हैं, डीकम्पोजर्स को सेप्रोट्रॉप्स भी कहते हैं। देखिए मोस्टली इसमें क्या कौन कौन से आते हैं, बैक्टीरिया और फंजाई आते हैं, ठीक है। जो डी जो डेड डीकम्पोज्ड हमारे होते हैं उन पर क्या करते हैं, इनकी ग्रोथ होती है, ठीक है, चाहे वो dead organic matter of plant हो, चाहे वो एनिमल का हो, तो उन पे ये ज्यादातर मिलते हैं। इनका मेन काम क्या है कि play important role in recycling of nutrients, यानी कि न्यूट्रिएंट्स की रिसाइकलिंग जो होती है वो कौन करता है, वो करते हैं हमारे डीकम्पोजर्स। तो ये पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है कि जो रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स होती है वो किसके द्वारा होती है, डीकम्पोजर्स के द्वारा होती है, और उनको और क्या कहा जाता है, सेप्रोट्रॉप्स भी इनको कहा जाता है। यहाँ पर आप पिक्स देख सकते हो फंजाई की, ठीक है, फंजाई और बैक्टीरिया इसके एक उदाहरण है। अब देखिए दूसरा है हमारा फंक्शंस ऑफ ecosystem. यहाँ पर एक और एग्जाम देखिए, यहाँ पर वही है, आप अगर ecosystem का आप डेफिनेशन याद रखना चाहते हैं तो अपने दिमाग में ये पिक रखिएगा कि सारी कम्युनिटीज हैं, उनके बीच में इंटरेक्शन है, ठीक है, साथ ही साथ क्या है, एनवायरमेंट से भी उनका आपस में कनेक्शन है। तो इन सभी को क्या कहा जाता है, ecosystem कहा जाता है। फंक्शन ऑफ ecosystem क्या है कि energy flow through food chain, ठीक है, फूड चेन हम आगे पढ़ेंगे तो अभी आपको ये समझ नहीं आएगा, तो बट फंक्शंस आपको पता होनी चाहिए कि energy flow through food chain, जो फूड चेन होती है उसमें एनर्जी फ्लो का काम करता है ecosystem, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग का काम होता है और ecosystem डेवलपमेंट, ठीक है, ये ये काम होते हैं जो ecosystem में होते हैं। तो आगे हम इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल के मैंने आपको इस ऐसे ही बता दिया ये। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि नेक्स्ट पार्ट आप चाहते हो कि नहीं चाहते हो, क्योंकि ये पार्ट जो था ये बेसिक था, इसमें से इतना नहीं पूछा जाता है, जो भी पूछा जाता है मैंने आपको बता दिया। हर्बीवोर्स कार्निवोर्स मैंने आपको इसलिए बताया था कि जो आगे यूज होंगे वर्ड वो आपको क्लियर हो, जो जिनको नहीं पता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, लाइक जरूर कर दीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा अगले पार्ट के लिए, और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।